जी हाँ दोस्तों, आखिरकार sana khan को ये क्यों बोलना पड़ा कि शैतान ने कब नंगा कर दिया पता ही नहीं चला। आखिर लाइव पॉडकास्ट में जो है sana khan ने इतनी बड़ी बात क्यों बोली है, चलिए आपको डिटेल में बताते हैं सारी जानकारी। आपको बता दें, sana khan ने जब से BOLLYWOOD इंडस्ट्री, टीवी इंडस्ट्री या यूं कह लीजिए एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री को छोड़ने का फैसला लिया तो हर कोई उस वक्त जो था शॉक्ड हो गया। हालांकि अब वह उस वक्त को याद करती हैं तो रो पड़ती हैं, भावुक हो जाती हैं। कुछ वक्त पहले वह प्यारे से बेटे की मां बनी और उसे अच्छा इंसान बनाना चाहती हैं जो दूसरों का दर्द भी समझ सके। वहीं आपको बता दें, रुबीना दिलैक के पॉडकास्ट में sana ने अपने अतीत और वर्तमान से जुड़ी काफी सारी बातों का खुलासा किया। यूं कह सकते हैं गहरे राज जो है रुबीना दिलैक ने sana khan के खुरेद डाले। फिर क्या था, sana khan ने रोते-रोते आपको बता दें रुबीना दिलैक के पॉडकास्ट में ऐसी बातों का खुलासा किया जिसकी वजह से अब वो सोशल मीडिया पर बुरी तरीके से ट्रोल हो रही हैं। sana khan ने पॉडकास्ट में साफ तौर पे बताया कि उन्हें पछतावा होता है कि कैसे वह पूरे आस्तीन कपड़े पहनने वाली लड़की सी बैकलेस पहनने वाली लड़की बन गई थी। sana बोली कि मुसलमान होने के नाते पता था कि क्या हराम है, पर वह गलत रास्ते पर थी। रुबीना दिलैक के पॉडकास्ट में sana khan ने ये भी बताया कि उन्हें पछतावा है। sana ने रुबीना से कहा कि उनकी जिंदगी में पहले सब कुछ था पर वह खुश नहीं थी। वह कोई कपड़ा या गाड़ी खरीदती थी तो थोड़ी देर वह खुश होती थी, लेकिन फिर सब वैसा का वैसा ही हो जाता था। उन्होंने खूब पैसे कमाए और खर्च किए, लेकिन खुश नहीं रह पा रही। sana ने आगे जो खुलासा किया उसे सुनकर तो शायद आप भी दंग रह जाएंगे। sana ने अपना ट्रांसफॉर्मेशन को याद किया। वह रुबीना से बोली, मुझे समझ नहीं आ रहा था कि एक मैं घरेलू लड़की सल-, सलवार कमीज पहनकर तेल लगाकर कॉलेज जाने वाली इस शॉर्टकट और बैकलेस वाले स्टेज तक कैसे पहुंच गई। शैतान ने मुझे कब नंगा कर दिया पता ही नहीं चला। यहाँ तक कि ये बात बताते बताते sana khan जो है रोने लगी तो रुबीना ने उन्हें चुप भी करवाया। sana ने आगे बताया कि जब उन्हें एहसास हुआ इन सभी चीजों का तो वह जिस रास्ते पर चल रही थी वह उनके मुस्लिमत के खिलाफ है, तो ग्लैमर इंडस्ट्री को उन्होंने अलविदा कह दिया। वह बोली, कई सारी चीजें थी, मुस्लिम परिवार में होना, मुस्लिम पैदा होना, आपको पता होता है कि अच्छा या बुरा क्या है। हर मुस्लिम को पता होता है कि हलाल क्या है, हराम क्या है। मुझे पता था कि गलत कर रही हूँ, उसके बावजूद भी मैंने ये सारी चीजें की। वेल, आप sana khan के इन सभी बातों से कितने ज्यादा सहमत हैं कमेंट करके जरूर बताइएगा दोस्तों। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो bollywood ki deewani चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और हर लेटेस्ट अपडेट के लिए बेल नोटिफिकेशन ऑल पे जरूर प्रेस कीजिएगा। धन्यवाद।